हम पढ़ रहे थे बच्चों HPSC SCREENING और KVS के लिए pgt chemistry। हमने पिछले वाले लेक्चर में जो एमओटी थ्योरी है, मतलब केमिकल बॉन्डिंग के जो दो इंपॉर्टेंट टॉपिक थे, मतलब चाहे उसमें हमने बेंट रूल को पढ़ा, ठीक है, और हाइड्रोजन बॉन्डिंग में कई सारे क्वेश्चन पढ़े, वीबीटी को पढ़ा, ये सारे और पूरा केमिकल बॉन्डिंग हमने पहले कर लिया था। आज हम पढ़ेंगे आइसोमेरिज्म को। हमने ऑर्गेनिक कंप्लीट की है तब हमने एस्टेट को पढ़ा था, पर ये टॉपिक आइसोमेरिज्म वाला हमने नहीं पढ़ा था, जो कि इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप यूँ लगा लीजिए दो या तीन लेक्चर इस पे प्रॉपरली रहेंगे, ठीक है ना। आज बिल्कुल आप, अ, जो एक समझ जाएँगे कि आप कितना आज आपको पढ़ना है, जहाँ पे हम चेन आइसोमेरिज्म, फंक्शनल आइसोमेरिज्म, पहले हम उसका बेसिक पढ़ेंगे, फिर आप जो मेन पोर्शन है फिर आप उसको पढ़ेंगे, ठीक है। ये ज़्यादा, अ, मतलब लंबा भी हो सकता है क्योंकि इसी में फिर हम इन्वॉल्व कर देंगे जो, अ, आर और एस नॉमेनक्लेचर होता है या फिर ई और जेड होता है, ये भी आपको पता है, चाहे उसमें आप KVS की बात करें, चाहे फिर आप, अ, जो अपना हरियाणा वाला है उसमें भी ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप बहुत ध्यान से पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, हम बेसिक की बात कर रहे हैं कि अग-, जो डिग्री ऑफ कार्बन है वो आप कैसे निकालते हैं, ठीक है। क्या है, डिग्री ऑफ कार्बन को कैसे निकाला जाता है। अब यहाँ पे क्या है, नॉर्मल सी बात है, कईयों को लगेगा कि भाई इतना नॉर्मल, यहाँ से हम जो जहाँ पे हम पहुँचने वाले हैं वो चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से पहले हम ये ले रहे हैं ये पॉइंट्स, ठीक है। अब देखो, जो कार्बन जिसकी आप बात कर रहे हैं, जिसकी आप डिग्री निकालने वाले हैं, आपको उसके पड़ोस में देखना है कि वो कितने कार्बन से जुड़ा है, वही उसकी डिग्री कहलाती है। जैसे मान लो आप इस कार्बन की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, इस वाले कार्बन की बात कर रहे हैं, ये एक ही कार्बन से अटैच है तो ये 1 डिग्री का कार्बन होगा। अगर आप किसकी बात करते हैं बच्चों, मान लो आप इस वाले कार्बन की बात करते हैं तो ये एक तो इस वाले कार्बन से अटैच है, एक इस वाले कार्बन से अटैच है, तो ये 2 डिग्री का कार्बन होगा, ठीक है। मान लीजिए अब यहाँ कर देते कि यहाँ एक कार्बन और लगा दिया जाता, तो अब आप क्या बोलते कि भाई ये वाला जो कार्बन है ये एक तो इस कार्बन से अटैच है, एक इस वाले से अटैच है और एक इस तीसरे वाले से, तो ये 3 डिग्री का क्या हो जाता, कार्बन हो जाता। अब मान लीजिए ये एक और आप यहाँ पे कार्बन लगा दें, ठीक है, तो अब देखो ये वाला कार्बन कितने डिग्री का हो गया, एक यहाँ से अटैच है, एक यहाँ से, तीसरा यहाँ से, चौथा यहाँ से, तो ये 4 डिग्री का कार्बन हो गया है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। ऐसे आप निकालते हैं डिग्री ऑफ किसकी, कार्बन की, ठीक है। फिर आपको पता होना चाहिए कि जो आपके पास क्या होते हैं, डिग्री ऑफ अमीन कैसे निकाली जाती है। क्या बच्चों, डिग्री ऑफ अमीन्स को कैसे निकाला जाता है। अब अगर आप देखो, आपके पास सिंपल ये बना रखा भाई C H three, C H two और यहाँ पे लगा रखा एन एच टू, ठीक है। एक आपको यहाँ पे दे रखा है कि भाई, अ, ऐसे ऐसे कार्बन you बना रखा है और यहाँ पे लगा रखा है एन एच टू, ठीक है। फिर एक बना रखा है ऐसे ठीक है, ये बेंजीन है और यहाँ पे एन एच है और ये सी एच थ्री है, ठीक है। इनकी डिग्री आपको बतानी है। अब यहाँ पे कार्बन से डिसाइड नहीं होता है कि वो कौन से डिग्री के कार्बन से जुड़ा हुआ है। यहाँ नाइट्रोजन से डिसाइड होता है कि नाइट्रोजन कितने कार्बन से, मतलब वो डायरेक्टली अटैच है, नाइट्रोजन से कितने अटैच है उसकी बात होती है, नाइट्रोजन से, ना कि कार्बन कितने डिग्री का, उससे कोई मतलब नहीं है। जैसे ये वाला कार्बन हमें पता है भाई ये टू डिग्री का है, ये वाला कार्बन टू डिग्री का है, तो हमें इससे कोई लेना देना नहीं, हमें नाइट्रोजन से लेना देना है। नाइट्रोजन सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा हुआ है तो ये वन डिग्री अमीन कहलाता है, ठीक है ना, वन डिग्री अमीन कहलाता है। अगर आप इस नाइट्रोजन की बात करें तो एक कार्बन तो यहाँ से अटैच है, एक कार्बन यहाँ से, तो ये टू डिग्री का अमीन है। अगर ऐसे होता कि भाई यहाँ एक सी एच थ्री है, यहाँ एक सी एच थ्री है, यहाँ एक सी एच थ्री है, तो नाइट्रोजन से कितने कार्बन अटैच हैं, नाइट्रोजन से कितने कार्बन अटैच हैं, वो उसकी डिग्री होगी, तो यहाँ पे थ्री डिग्री का होगा। ऐसे नहीं करेंगे कि ये सेकेंडरी कार्बन है तो वही अमीन भी सेकेंडरी हो जाएगा, ऐसा आप कैलकुलेट नहीं करेंगे, ठीक है। बात समझ में आ गई है। फिर आप बात करते हैं जैसे ये वाला है, ये प्राइमरी है क्योंकि ये सिर्फ एक ही कार्बन से अटैच है, नाइट्रोजन से सिर्फ एक ही कार्बन अटैच है, तो ये प्राइमरी अमीन हो जाएगा, ठीक है। फिर अगर आप डिग्री निकालें बच्चों अल्कोहल की, किसकी, अल्कोहल की, ध्यान से समझिएगा। मान लो कुछ ऐसे है, यहाँ पे OH अटैच है, एक में अटैच है यहाँ पे, तो इसको आपको बतानी है इसकी डिग्री क्या होगी अल्कोहल की। यहाँ पे कार्बन की देख लो, क्या देख लो, कार्बन की देख लो, जिससे OH अटैच है वही उस अल्कोहल की डिग्री भी होगी। जैसे ये कार्बन होगा, ये कार्बन है, यहाँ पे तो क्या लगा OH, ये OH कौन से डिग्री के कार्बन से अटैच है, ये वाला कार्बन बच्चों सिर्फ एक कार्बन से अटैच्ड है, ये वाला कार्बन सिर्फ एक कार्बन से अटैच्ड है, तो ये वन डिग्री का कार्बन है। जिस कार्बन से OH जुड़ा है उसी डिग्री का अल्कोहल होगा, ये वन डिग्री का है तो अल्कोहल भी वन डिग्री का होगा। अब यहाँ पे देखो, इस कार्बन से एक कार्बन तो यहाँ अटैच है, ये वाला एक कार्बन यहाँ अटैच है, तो ये कार्बन टू डिग्री का है, तो अल्कोहल भी कौन सी डिग्री का हो जाएगा, सेकेंडरी का हो जाएगा। अगर यहाँ पे एक कार्बन और जुड़ा होता तो ये थ्री डिग्री अल्कोहल हो जाता, ठीक है। अब मान लो आपके पास ये बना हुआ है, ध्यान से मुझे बताइएगा सोच समझ के, आपके पास ये है, ये कौन सी डिग्री का अल्कोहल है, ठीक है। अगर आप इसको सोच रहे हैं कि भाई ये सेकेंडरी का है तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, क्योंकि ये अल्कोहल है ही नहीं, ये बच्चों क्या है, फिनोल है। क्या है बच्चों, फिनोल, ठीक है। ये अल्कोहल नहीं है, कैटेगरी अलग है। बच्चे कंफ्यूज रहते हैं किस चीज में, कंफ्यूज अगर आप इसको बोलते हैं ना कि भाई ये बेंजीन है, यहाँ सी एच टू और फिर ओ एच लगा हुआ है, ये अल्कोहल है, ये कैटेगरी अलग है, ये फिनोल है, ये अल्कोहल में नहीं आता बच्चों, ये फिनोल में आता है, ठीक है। जैसे आप अमीन में नहीं कर सकते, ये अलग कैटेगरी नहीं है, ये अमीन ही है। जैसे आप ये करते हो ना भाई, यहाँ पे एन एच टू लगा दिया, ये अमीन है तो ये भी अमीन है, पर अल्कोहल में ये अलग कैटेगरी है भाई, ये अल्कोहल थे पर इसको जैसे वो बेंजीन पे OH आता है तो उसको आप फिनोल बोल देते हैं, ना कि आप उसको अल्कोहल बोलेंगे। तो इस फिनोल की ये कोई डिग्री में नहीं आएगा, ये फिनोल ही है, कोई डिग्री नहीं होगी। पर अगर कैसे मान लिया जाता है बच्चों, मान लो कुछ ऐसे बनाया जाता है कि भाई यहाँ पे OH लगाया गया, अब बताओ ये कौन सी डिग्री का अल्कोहल है, तो इस कार्बन की डिग्री देख लो, एक और ये दो, टू डिग्री अल्कोहल आप इसको बोल देंगे, ठीक है। बात समझ में आई या नहीं आई? तो ऐसे आपको क्या बताना होता है, डिग्री अल्कोहल की, अमीन की और कार्बन की। फिर जो इम्पोर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है, आपको निकालनी आनी चाहिए D U, degree of unsaturation. क्या बोलते हैं? डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन इसको बोला जाता है, या फिर अनसेचुरेशन इंडेक्स बोलोगे, या डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट भी इसको बोला जाता है। कई जगह आपको डी बी ई के नाम से मिलेगा, डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट, या फिर अनसेचुरेशन इंडेक्स, या फिर index of hydrogen deficiency, I D I H D. क्या है? इंडेक्स ऑफ हाइड्रोजन डेफिशिएंसी या फिर डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन, ठीक है। समझना क्या है, मान लो आपको ऐसे दे रखा भाई एक सी एच टू, ये सिंगल बॉन्ड यहाँ ये सी एच थ्री लगा लेना, और ये डबल बॉन्ड और यहाँ पे लगा रखा है ये सी एच टू, ठीक है। जहाँ जो डबल बॉन्ड होता है बच्चों, यहाँ पे आप जानते हैं कि भाई इसको एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल दिया जा सकता है, तो इसकी वन डी यू कहलाती है, एक पाई बॉन्ड की एक डी यू होती है, डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन, ठीक है। जैसे एक रिंग की भी एक डी यू ही कहलाती है, ये जो रिंग है ना इसकी भी एक डी यू कहलाती है, मतलब इसको ब्रेक डाउन करके आप एक हाइड्रोजन दे सकते हैं और ये पूरा फिर अपना सेचुरेटेड कंपाउंड में या फिर जो अपना एल्केन टाइप जो होता है उसमें कन्वर्ट हो जाएंगे। तो ये डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन, यहाँ पे भी जैसे एक हाइड्रोजन यहाँ जाएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ पे, तो ये सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ क्या है फिर, जैसे हम ये कह सकते हैं कि कितने हाइड्रोजन मॉलिक्यूल रिक्वायर्ड हैं कि एक मॉलिक्यूल को या मल्टीपल होगा या फिर चेन स्ट्रक्चर होगी उसको सैचुरेटेड कंपाउंड में कन्वर्ट करने के लिए। चेन है तो उसको ओपन करने के लिए, अच्छा डबल बॉन्ड है मतलब मल्टीपल बॉन्ड्स हैं या ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकता है, उसको किसमें सैचुरेट कंपाउंड में लाने के लिए कितने हाइड्रोजन मॉलिक्यूल रिक्वायर्ड हैं, वही उसका क्या कहलाएगा बच्चों, डीयू कहलाएगा। जैसे यहाँ पे एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल लगा तो इसकी डी you one हो जाएगी, एक रिंग के लिए भी एक डी यू कहलाती है। जैसे मान लो ऐसे आपको दे दिया जाए, कई सारी ऐसे रिंग बना दी जाए, ठीक है ना, तो उनका डीयू पूछा जाए तो भाई एक रिंग ये लेगी, दूसरा ये लेगी, तीसरा ये लेगी, तो तीन डीयू हो जाएँगी और जितने पाई बॉन्ड होंगे उतनी ही डीयू उसकी कहलाएगी। जैसे ये डबल मतलब अपना ऐसे अगर हम बनाएँ डबल बॉन्ड सिंगल, ये डबल सिंगल और डबल, इसकी कितनी डीयू हो जाएगी डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन, एक एच टू यहाँ से लिया जाएगा, एक एच टू और एक एच टू, तीन एच टू यूज होंगे एक अनसेचुरेटेड को सेचुरेटेड में कन्वर्ट करने के लिए। ठीक है बच्चों, बात समझ गए। फिर फार्मूला कैसे लगाया जाता है डीयू का वो भी आपको समझना है। कैसे लगाते हैं हम, डीयू निकाली जाती है कार्बन प्लस में one minus H plus X minus, ये नाइट्रोजन है, ये हेलोजन है, ये हाइड्रोजन का नंबर है, बाय में टू यहाँ पे आ जाता है। नंबर ऑफ यहाँ लिखोगे कार्बन, ये है प्लस वन नॉर्मल है, ये minus number of hydrogen, number of halogen और नंबर ऑफ क्या है बच्चों नाइट्रोजन उस मॉलिक्यूल में कितने होने वाले हैं। जैसे अगर आपसे निकलवाया जाए, आपके पास फॉर्मूला हो सी थ्री एच सिक्स ओ, ठीक है, ये है, इसकी डी यू निकलवाई गई है आपसे, ठीक है। अब वो देखो इसमें क्या है कि यहाँ पे कार्बन कितने हैं, तीन है, यही है, उसमें करो प्लस वन, फिर क्या आ जाएगा, ये माइनस आपको करना है, हाइड्रोजन कितने हैं, सिक्स है बच्चों, सिक्स प्लस में हेलोजन कोई है नहीं, जीरो लिख दोगे, और नाइट्रोजन है नहीं, वो भी जीरो लिख दोगे, ठीक है ना। और बाय में क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या चीज़ आ जाएगी आपके पास, थ्री प्लस वन होता है फोर, माइनस में यहाँ पे सिक्स बाई टू कितना आ जाएगा, थ्री, फोर माइनस थ्री क्या आ जाएगा, वन। यहाँ पे डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन कितनी आ गई, वन आ गई। ऐसे आपको फॉर्मूले में पुट करना है, ठीक है, समझ में आ गया है। ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। ऐसे आप डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन, बहुत सारे जो आपके जो क्वेश्चन आते हैं कई बारी उसमें एक्स वाई कंपाउंड के बारे में पूछा जाता है, तो उनमें आपको पता होना चाहिए कि भाई इसमें रिंग आएगी या डबल बॉन्ड आएगा या क्या आने वाला है। उसमें अंदाज़ा लगवाया जाता है कि एक फॉर्मूला लिख देंगे, उसमें यूँ पूछेंगे भाई ये कौन सा कंपाउंड है, ठीक है, तो उसमें डी यू का यूज़ किया जाता है डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन का, ठीक है। फिर आपको पता होना चाहिए होमोलोगस सीरीज क्या होती है बच्चों, क्या है होमोलोगस सीरीज क्या होती है। अब देखो जहाँ पे जो मॉलिक्यूलर फार्मूला तो डिफरेंट होने वाला है, फंक्शनल ग्रुप सेम होंगे और डिफरेंट मॉलिक्यूलर वेट होगा, ठीक है, ये बातें ध्यान से आपने सुन ली। और फर्क किस चीज़ का रहता है बच्चों, सी एच टू यूनिट का, किस चीज़ का, सी एच टू यूनिट का और फोर्टीन यूनिट मास का, क्योंकि बारह तो कार्बन का होता है, दो हाइड्रोजन का, चौदह यूनिट मास का फर्क रहेगा और सेम फंक्शनल ग्रुप होने चाहिए, डिफरेंट मॉलिक्यूलर फार्मूला होना चाहिए, पर फैमिली सेम हो, ये ध्यान रखिएगा। अगर एल्केन की फैमिली की बात हो रही है तो एल्केन में ही होमोलोगस सीरीज ढूंढो, ये नहीं एल्केन का फार्मूला जोड़ दो एल्कीन वाले से, एल्काइन वाले से या फिर अल्कोहल से, ऐसे नहीं करना है, ठीक है। और क्या होना चाहिए, डिफरेंट मॉलिक्यूलर वेट होना चाहिए, क्योंकि सबका किससे सी एच टू मॉलिक्यूल से डिफरेंस आएगा और चौदह यूनिट मास, तो अपने आप मॉलिक्यूलर वेट क्या हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है? बहुत बढ़िया। अब अगर बोला जाए कि आपको दो तीन मॉलिक्यूल दे देंगे और उनमें से यूं पूछेंगे कि भाई क्या ये आपस में होमोलोगस हैं या नहीं है। जैसे एक स्ट्रक्चर बनाते हैं उसमें बताना कि वो होमोलोगस है या नहीं है। ठीक है, एक तो ये मॉलिक्यूल है और दूसरा बना रखा है ऐसे, तो ये आप देखोगे इन दोनों में किस चीज़ का डिफरेंस है, सी एच टू का। ठीक है ना, इसमें अगर इस वाले मॉलिक्यूल में अगर सी एच टू को ऐड कर दोगे तो ये बन जाएगा, तो ये हो क्या हो जाएंगे, होमोलोगस हो जाएंगे। ठीक है, क्या हो जाएंगे, होमोलोगस हो जाएंगे। ठीक है, मान लो आपको क्या दे रखा हो, एक दे रखा हो यहाँ पे ऐसे कि ये डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है और ये कुछ ऐसे है, तो क्या ये आपस में होमोलोगस हैं? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि फंक्शनल ग्रुप तो सेम होना चाहिए ना बच्चों। ये कीटोन ग्रुप है, ये एल्डिहाइड ग्रुप है, तो पहली बात तो होमोलोगस की कंडीशन ही गलत हो गई। सेम फंक्शनल ग्रुप होने चाहिए। देखो एल्कीन की बात कर रहे हो तो एल्कीन में ही होमोलोगस सीरीज बनेगी, एल्केन की कर रहे हो तो एल्केन की बनेगी, एल्डिहाइड की कर रहे हो तो एल्डिहाइड की, कार्बोक्सिलिक की तो कार्बोक्सिलिक की, अल्कोहल की तो अल्कोहल की, फंक्शनल ग्रुप सेम होना चाहिए, वैसे बात बनेगी नहीं। ठीक है, तो ऐसे आप क्या ढूंढते हैं, होमोलोगस सीरीज के कंपाउंड्स को या उनके मेंबर्स को ढूंढते हैं। फिर आप आइसोमेरिज्म की बात करते हैं। आइसोमेरिज्म की अगर आप बात करें तो सबसे पहले हमें किसकी बात करनी है, जो आपके पास जो स्ट्रक्चरल फार्मूला, आइसोमर वैसे क्या होते हैं कि मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम जिसमें होता है वो क्या कहलाते हैं, मॉलिक्यूलर फार्मूला जिसमें सेम रहता है उसको आप बोलते हैं आइसोमर्स बोलते हैं। ठीक है, अब देखो अगर बच्चों स्ट्रक्चरल फार्मूला हम बात करते हैं किस पे, स्ट्रक्चरल फार्मूला अगर क्या रहता है, एक तो रहता है बच्चों सेम और एक हो जाता है डिफरेंट। ठीक है, अगर स्ट्रक्चरल फार्मूला जो फार्मूला है, अगर आप क्या कह रहे हैं मॉलिक्यूलर फार्मूला नहीं, स्ट्रक्चरल जो फार्मूला की आप बात कर रहे हैं, अगर वो क्या है सेम है, एक तो क्या हो जाए बच्चों सेम हो जाए और एक कैसा हो जाए डिफरेंट हो जाए। ठीक है, डिफरेंट अगर स्ट्रक्चर फार्मूला बनता है, ठीक है, उसमें क्या होगा आप देखेंगे स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर फार्मूला मतलब स्ट्रक्चर अलग अलग आ जाए, मॉलिक्यूलर फार्मूला नहीं कि भाई उसमें कार्बन हाइड्रोजन का नंबर सेम, हम स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। स्ट्रक्चर फार्मूला मतलब स्ट्रक्चर अलग अलग दिखाई पड़ेगी आपको, स्ट्रक्चर आपको कैसी दिखाई पड़ेगी अलग अलग। तो अगर वहां पे डिफरेंट हैं तो आपको वहां कौन कौन मिल जाएगा, उसमें एक आप चेन आइसोमर के बारे में वहां पढ़ेंगे, फिर आप किसके बारे में पढ़ेंगे, पोजीशन आइसोमर के बारे में, फिर आप फंक्शनल आइसोमेरिज्म के बारे में पढ़ेंगे, किसके? फंक्शनल आइसोमेरिज्म, एफ आई जिसको बोल सकते हो। फिर आप टोटोमेरिज्म के बारे में पढ़ेंगे, टोटो आइसोमेरिज्म टी आई लिख देते हैं। फिर आप पढ़ेंगे ring chain isomerism, ring chain isomerism के बारे में। एक होता है मेटामेरिज्म, क्या होता है बच्चों? मेटामेरिज्म, एम आई से हम उसको लिख देते हैं। Chain isomerism, position isomerism, functional isomerism, tauto isomerism, ये रिंग चेन आइसोमेरिज्म और मेटामेरिज्म आइसोमर जिसको आप बोलोगे। ये कब है? तब स्ट्रक्चरल जो फार्मूला होगा वो डिफरेंट होगा। अगर सेम की बात करते हो बच्चों, सेम की अगर आप बात करें तो इनको स्टीरियो आइसोमर आप बोलोगे। क्या बोलोगे? Stereo isomers. इसमें क्या रहता है, जो स्ट्रक्चर जो चेन फार्मूला रहेगा पूरा का पूरा, या आप स्टीरियो केमिकल फार्मूला बोल सकते हो एक किस्म से, जो स्टीरियो केमिकल फार्मूला जो होता है अगर वो क्या होता है बच्चों, बिल्कुल सेम रहता है। स्ट्रक्चर आइसोमेरिज्म जो फार्मूला होता है, स्ट्रक्चर या केमिकल फार्मूला आप बोल सकते हो, अगर वो सेम है, अगर स्ट्रक्चर केमिकल फार्मूला अगर सेम है तो बच्चों उसको तो बोल देते हैं होमोमर्स। टेंशन मत लेना, ये हम पढ़ेंगे कभी, यूँ सोचो कि भाई ये नहीं समझ में आ रहा उसकी भी कोई दिक्कत नहीं है, ये चीज़ अभी समझ में आई है। स्ट्रक्चर फार्मूला मतलब स्ट्रक्चर जहाँ पे डिफरेंट आएगी तो उसमें ऐसे ऐसे हम पढ़ेंगे, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे, जिसमें आप क्या बोलते हो कि अगर एक तो सेम है तो होमोमर्स हो गए, अगर जो आपका आ, मतलब डिफरेंट आता है, अगर स्ट्रक्चर केमिकल फार्मूला अगर डिफरेंट आता है तो दो कंडीशन बन जाती है, या तो कॉन्फ़िगरेशनल आइसोमेरिज्म बनेगा या फिर कंफर्मेशनल बनेगा। दोनों आपने सुने होंगे, कॉन्फ़िगरेशनल और कौन सा बनेगा, या फिर कंफर्मेशनल। ये कॉन्फ़िगरेशन थी, यहाँ पे कंफर्मेशंस, ठीक है ना। यहाँ पे जो स्टीरियो केमिकल फार्मूला है वो यहाँ पे डिफरेंट रहने वाला है। फिर कॉन्फ़िगरेशनल में आप दो और पढ़ेंगे, ये मेन है, आप सबको पता है, ज्योमेट्रिकल, ठीक है, जीआई जिसको बोलते हैं ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, और दूसरा पढ़ेंगे इसी में ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। कंफर्मेशन में आप जो आपने अमीन इन्वर्जन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, काम का है, आपको पढ़ना है, और या फिर आप पढ़ेंगे सीसी फ्री रोटेशन के बारे में, ठीक है, किसके बारे में, यहाँ पे तो रेस्ट्रिक्टेड होती है, यहाँ नहीं होती है रोटेशन, पर यहाँ आप कार्बन कार्बन फ्री रोटेशन के बारे में पढ़ेंगे, जहाँ पे चेयर और ये सब कुछ कंफर्मेशन आपको पढ़नी है। कंफर्म जो कंफर्मेशनल आइसोमेरिज्म होता है इसको आप सेपरेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना, इनको सेपरेट नहीं किया जा सकता।
कन्फिग्रेशनल आइसोमेरिज्म को आप अलग कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं अलग अलग मेथड से। एक चीज आपको क्या ध्यान रखनी है बच्चों, रिंग चेन आइसोमेरिज्म को आप फंक्शनल आइसोमेरिज्म भी कहते हैं। रिंग चेन आइसोमेरिज्म को, रिंग चेन आइसोमेरिज्म को आप फंक्शनल आइसोमेरिज्म भी कहते हैं। अभी आप जो पढ़ने वाले हैं वो क्या पढ़ने वाले हैं, ध्यान से सुनेंगे। पहले तो एक तो आप पढ़ेंगे बच्चों पोजीशन आइसोमेरिज्म। क्या है? पोजीशन आइसोमेरिज्म। एक पढ़ेंगे आप चेन आइसोमेरिज्म, इसको साथ में पढ़ाएँगे, चेन आइसोमेरिज्म और पोजीशन आइसोमेरिज्म। ठीक है, ध्यान से सुनना। अगर कंपाउंड के पास अगर सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला है और डिफरेंट क्या होगा बच्चों, पोजीशन होंगी या फिर ब्रांचेज होंगी किस चीज़ की, सब्सटीट्यूएंट की, फंक्शनल ग्रुप की, जिसमें आप डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड के बारे में बात कर सकते हैं। मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है पर जो आपने चेन बनाई है उसमें डिफरेंट पोजीशन होंगी, किसकी ब्रांचेज सब्सटीट्यूएंट की हो सकती है, फंक्शनल ग्रुप की हो सकती है या डबल ट्रिपल बॉन्ड उसमें हो सकता है। और फंक्शनल ग्रुप में ये ना हो कि वहां पे एल्डिहाइड ग्रुप हो जाए, मतलब कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप आ जाता है ना बच्चों तो वहीं से नंबरिंग चालू हो जाती है। जैसे कार्बोक्सिलिक वाला ले लिया तो अपनी नंबरिंग वहीं से चालू करवा देता है। अभी एग्जाम्पल से समझें, कंफ्यूज नहीं होना है। पोजीशन आइसोमेरिज्म की बात कर रहे हैं, आपको समझ में आ जाएगा। पोजीशन की बात हो रही है क्योंकि एक तो ये मान लो बनाया, इसका आइसोमर एक बना दिया ये वाला। अब यहाँ पे क्या चीज आपको देखनी है, हमने बोला सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा पर डिफरेंट क्या होंगी, पोजीशंस होंगी। ठीक है, अगर एक तो ये है और यहाँ पे हमने मिथाइल ग्रुप को लगा दिया यहाँ पे, ये फर्स्ट है और ये सेकंड है। यहाँ पे हमने क्या किया, फर्स्ट सेकंड और ये थर्ड पोजीशन, या यहाँ से गिन लो फर्स्ट सेकंड और थर्ड, दोनों जगह से तीसरी पोजीशन पे है। यहाँ पे कौन सी पोजीशन पे था, ये जो ब्रांचिंग थी वो दूसरी पे थी, यहाँ पे किस पे है, तीसरी वाली पे है, और मॉलिक्यूलर फार्मूला बिल्कुल सेम है। तो ये क्या है, पोजीशन आइसोमेरिज्म है। ठीक है, पीआई आप इसको बोल सकते हैं। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? अब यहाँ पे देखो इनका जो नंबर होता है ना बच्चों वो बिल्कुल एग्जैक्टली सेम रहता है। अभी समझाएँगे कि क्या क्या आपको करना है, ठीक है, एक नंबर से बताएँगे, नहीं तो आप सीआई और पीआई में कंफ्यूज हो जाएँगे। सीआई में देखो क्या होगा, कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फार्मूला बिल्कुल क्या रहेगा, सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला रहेगा, पर क्या रहेगा चेन में, जो चेन आप बनाओगे, ये जो जिसको आप चेन, ये वाली जो चेन है, यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन जो चेन रहेगी वो डिफरेंट रहने वाली है। इसको आप चेन आइसोमेरिज्म बोलते हो, नाम में ही है चेन आइसोमेरिज्म। ठीक है, तो मान लो एक तो आपने कुछ आप मानो ये बना दिया और दूसरा आपने ये बना दिया, ठीक है। तो ये देखो फार्मूला सेम रहेगा, पर ये चेन अलग अलग है। यहाँ पे कितने हैं, चार मेंबर है, और यहाँ पे कितने हैं, चेन में तीन मेंबर हैं। तो ये क्या है बच्चों, चेन आइसोमेरिज्म है, ठीक है। फिर एक नंबर से आप डिसाइड करने वाले हैं कि कौन चेन आइसोमेरिज्म है और कौन पोजीशन आइसोमेरिज्म है, ठीक है। एक एग्जांपल और देते हैं आपको पहले पोजीशन आइसोमेरिज्म का। मान लो कुछ ऐसे है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है और एक डबल बॉन्ड यहाँ पे है। तो देखो डबल बॉन्ड की पोजीशन में यहाँ पे पहली पोजीशन पे, यहाँ पे फर्स्ट सेकंड पोजीशन पे डबल बॉन्ड है, तो ये भी क्या है, पी आई, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था कि compound having same molecular formula पर डिफरेंट किसमें होगा पोजीशन, या तो वो कोई सब्सटीट्यूएंट हो या फिर फंक्शनल ग्रुप हो जिसमें कार्बन वाला नहीं होना चाहिए, ये एक्सेप्शन था, और या तो डबल और ट्रिपल बॉन्ड की पोजीशन हो, ये पी आई में आएगा, पोजिशनल आइसोमेरिज्म में आएगा। फिर यहाँ आप नंबर देना सीख सकते हैं, नंबर कैसे, अब वो देखो आपने सी आई की बात की, आपने कुछ ऐसा बनाया है ये, ठीक है। आप क्या करोगे, ए और बी का एक कॉम्बिनेशन बना लो। ए से आप लिखो number of carbon in parent chain, number of carbon आ जाएँगे, बी वाले में आएगा नंबर ऑफ, आप लगा सकते हो ब्रांच, नंबर ऑफ ब्रांचेस, ये क्या है, कितनी ब्रांच हुई है, नंबर ऑफ ब्रांच, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, नंबर ऑफ कार्बन आपको बताने हैं कितने हैं, एक दो तीन और चार, चार नंबर है। क्या यहाँ पे कोई सब्सटीट्यूशन है, कोई ब्रांच निकली हुई है जो नंबर ऑफ ब्रांच है? ए तो मैंने लिख दिया, नंबर ऑफ कार्बन लिख दिए, क्या नंबर ऑफ ब्रांच है? नहीं है, जीरो आ जाएगा। यहाँ पे क्या है, तीन नंबर है कार्बन के, एक ब्रांच है तो ये एक लिख दिया जाएगा। अब यहाँ पे देखना कितने कार्बन है, ये दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन है और एक ब्रांच है। ये कितने हैं, पाँच कार्बन है और एक ब्रांच है। इनका नंबर देखो सेम आया बच्चों, और यहाँ पे डिफरेंट आएगा। तब भी अगर नंबर सेम आ जाता है ऐसे, कौन सा नंबर ऑफ कार्बन और दूसरा निकला लिखना है नंबर ऑफ ब्रांचेस, ठीक है। नंबर ऑफ ब्रांच लिखनी है, जैसे यहाँ पे एक ये और होती ना, मतलब यहाँ तो यहाँ दो लिखते, नंबर ऑफ ब्रांचेस गिननी है, ये नहीं कि यहाँ मैंने कितने नंबर ऑफ कार्बन लगाए हैं वो वाली नहीं देखनी, सिर्फ नंबर ऑफ ब्रांच गिननी है। तो उससे अगर सेम आता है, अगर ये नंबर सेम आ जाता है दोनों में तो ये पीआई होगा हमेशा, और अगर डिफरेंट हो जाता है तो वो सीआई होगा, ठीक है। बात समझ में आ गई ना। अब देखना अगर आप फंक्शनल ग्रुप की बात करते हैं तो ठीक है, किस चीज़ की, फंक्शनल ग्रुप की जिसमें कार्बन है, फिर भी आप सीआई और पीआई निकाल सकते हैं बच्चों उसमें भी, कैसे, इन नंबर की उससे ही, ये तो आपको निकालना आ ही गया होगा। जैसे एक एग्जांपल देते हैं कि ऐसे कुछ है आपके पास और यहाँ पे मान लो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, ठीक है, और एक ऐसे बना लो एक यहाँ पे है कार्बोक्सिलिक ग्रुप। अब जहाँ पे फंक्शनल ग्रुप होता है वो भी कार्बोक्सिलिक वाला, तो नंबरिंग वहीं से चालू हो जाती है। तो ये वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पे कहाँ से करोगे, ये वन टू थ्री फोर और ये क्या हो गए, फाइव हो गए हैं, ठीक है। अब इसके लिए ये एक ब्रांच ये हो गई और यहाँ पे ब्रांच हो गई ये वाली। अब इसका नंबर निकालो एक बारी, कितने हैं इसमें चेन में कार्बन कितने हैं, पहले लिखते हैं ना ये चेन में कार्बन बताते हैं छः, ब्रांच कितनी है एक, चेन में कार्बन कितने हैं पाँच और ये ब्रांच कितनी है एक ही। इसका क्या है नंबर और इसका अलग, दोनों का डिफरेंट है। डिफरेंट किसमें आता है, पीआई में आता है कि सीआई में आता है, सीआई में आता है। तो ये चेन आइसोमेरिज्म है। और वैसे भी देखो ना चेन अलग अलग है, चेन का जो सिस्टम था यही तो हम चेन आइसोमेरिज्म में हमने पढ़ा था कि चेन जो होगा पेरेंट चेन उसका नंबर अलग अलग होगा, ठीक है। तो ऐसे चीज आपको समझनी है, ठीक है। आया या नहीं आया समझ में? फिर हम फंक्शनल आइसोमेरिज्म की बात कर रहे हैं, फंक्शनल आइसोमर हम पढ़ेंगे, ठीक है। आप ध्यान से सुनना, वही चीज आ जाएगी, कंपाउंड सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होना चाहिए पर डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए। क्या होना चाहिए? डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। वो देखो कैसे होगा, एक तो आपके पास ये है और दूसरा मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो, ठीक है। एल्डिहाइड और कीटोन आप सबको पता होंगे, ये एक दूसरे के फंक्शनल आइसोमेरिज्म है, इनका फार्मूला सेम रहता है और दोनों अलग-अलग क्या होंगे, इनका जो मतलब फंक्शनल ग्रुप है वो अलग-अलग बन जाते हैं। जैसे आप अल्कोहल ईथर की बात करते हैं ना, ये भी फंक्शनल आइसोमेरिज्म है, एफ आई बनाते हैं। जैसे आप इस अल्कोहल की बात करो और आप इसकी बात करो तो ये दोनों आपस में क्या है, इनका फार्मूला सेम है, बिल्कुल आप गिन के देख लीजिए। ये है C H three, C H two और ये ओ एच। फार्मूला देखो क्या बन गया, सी टू, ये सी एच टू लिखना, सिक्स और ये ओ, और ये भी तो यही है C two H six O. तो ये दोनों फार्मूला सेम है पर फंक्शनल ग्रुप देखो दोनों डिफरेंट बने हैं, तो ये दूसरे के एफ आई है फंक्शनल आइसोमेरिज्म, ठीक है। और कौन कौन होता है वो भी सुनते जाना। आपका एक होता है आ, जो अमीन होता है और एक इमिन, ये भी एक दूसरे के फंक्शनल आइसोमेरिज्म है। कैसे, ये और ये N H two, all over क्या पहचानना है वो आपको देखो, ये यहाँ पे ओ एच, इन दोनों का फार्मूला सेम है, फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट। फार्मूला दो फंक्शनल ग्रुप आपको ये तो दिख ही रहा है कि भाई ये वाला फंक्शनल ग्रुप अलग है, ये तो अमाइड है, और ये क्या है, ये तो अमाइड हो गया और ये अपने पास इमिन हो गया, ये फंक्शनल ग्रुप अलग है पर इन दोनों का फॉर्मूला सेम बन रहा है, तो आप अपने आप बता दो कि भाई ये एफ आई है, बता दो कि नहीं बता दोगे, तो वही चीज़ करनी है। जैसे primary amine, secondary amine, tertiary amine, इनके फॉर्मूले सेम मिलेंगे, बिल्कुल मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम मिलेगा, पर अलग अलग फंक्शनल ग्रुप में ये कंसिडर किए जाते हैं, क्योंकि एक प्राइमरी अमीन, एक सेकेंडरी और एक टर्शरी है। बात समझ में आ रही है ना? या फिर साइनाइड और आइसोसाइनाइड है, फार्मूला सेम रहता है पर फंक्शनल ग्रुप दोनों अलग हैं, एक तो साइनाइड और एक क्या बच्चों आइसोसाइनाइड, दोनों फंक्शनल ग्रुप अलग हैं, बस फार्मूला दोनों का क्या रहने वाला है, बिल्कुल सेम रहने वाला है। ठीक है, एल्डिहाइड कीटोन का मैंने बता दिया। कार्बोक्सिलिक और एस्टर भी एक दूसरे के फंक्शनल आइसोमेरिज्म होते हैं। कौन कौन? जो एल्डिहाइड, एल्डिहाइड बोल रहे हैं, कार्बोक्सिलिक और एस्टर भी एक दूसरे के एफआई होते हैं। फिर है मेटामर्स, ध्यान से सुनना। मेटामर्स क्या होते हैं कि जहां पे आप अरेंजमेंट बहुत अलग पाओगे, डिफरेंट आपको अरेंजमेंट मिलेगी एक ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप के दोनों साइड में। अब ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप्स क्या होते हैं वो देखो। मान लो आपके पास है एनएच को आप मान सकते हो, मान लो आप अमीन, देखो नॉर्मल तो आप अमीन ऐसे बनाते हो, फिर आप क्या करते हो जैसे ही उसकी डिग्री बनाना शुरू कर देते हो तो आप क्या कर देते हो भाई, एक ये भाई यहाँ सी एच थ्री लगा दिया, एक यहाँ सी एच थ्री ये लगा दिया, ठीक है, ये आपने उसकी डिग्री बना दी। तो दोनों साइड अगर क्या होती है डिफरेंट, अभी तो मैंने सेम लगाई है, अभी तो सेम लगा रखी है, अगर वहां पे क्या हो जाती है डिग्री ऑफ, मतलब जो डिफरेंट अरेंजमेंट, अरेंजमेंट होती है एटम्स की और ग्रुप की किसी भी साइड में ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप के, तो वो एक दूसरे के क्या कहलाते हैं बच्चों, वो एक दूसरे के मेटामर्स कहलाते हैं। ठीक है, अभी एक चीज अभी बता देते हैं, वही उनका ध्यान रखिएगा, फंक्शनल ग्रुप सबके सेम होने चाहिए, क्योंकि फंक्शनल ग्रुप बोल रहे हैं, मॉलिक्यूलर फार्मूला सबका सेम होना चाहिए, इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, अभी बनाएं, ध्यान से सुनिएगा, देखिएगा, ठीक है, ध्यान इधर। अब मान लो आपके पास कुछ ऐसे है कि एक तो ये यहाँ ऐसे बना रखा है और यहाँ पे ये ऑक्सीजन है और ये ऐसे है, ठीक है, और यहाँ ऑक्सीजन है, ईथर में आप ऑन, मतलब मान सकते हैं, तो यहाँ एक दो तीन और ये फोर्थ कार्बन, एक दो तीन और चार, फार्मूला सेम है। यहाँ पे अरेंजमेंट देखो और यहाँ पे अरेंजमेंट देखो, और इसमें अरेंजमेंट और इसमें अरेंजमेंट देखो, ये ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप हो गया, और इसके यहाँ पे और इस साइड, क्योंकि आइसोमर दो का कंपैरिजन करते हो ना आप, दोनों साइड डिफरेंट अरेंजमेंट हो गई, तो ये एक दूसरे के क्या कहलाते हैं, मेटामर्स कहलाते हैं। जैसे एक आपके पास है मान लो बच्चों कि यहाँ पे पीएच लिखा हुआ है, ठीक है, और ये S double bond O sulphonyl जो ग्रुप आप मानते हैं, और यहाँ पे नॉर्मल अपनी साइक्लिक स्ट्रक्चर बनी हुई है, ठीक है ना, ये वाली। और इसमें दूसरे वाले में हम उल्टा कर दें, इसको सी वाई लिख देते हैं, इसकी रिप्रेजेंटेशन सी वाई लिख देते हैं, और फिर यहाँ पे हो जाता है एस, ठीक है ना, और ये ऑक्सीजन और यहाँ पे पी एच। यहाँ पे इन दोनों साइड में देखो अब अरेंजमेंट बदल गई है, पहले यहाँ पे ऐसी थी, अब की बार यहाँ पे ओ के साथ पहले ये साइक्लिक स्ट्रक्चर थी, अब की बार ओ के साथ क्या है, जो अपनी फिनाइल रिंग है वो यहाँ पे जुड़ी हुई है। तो हमने क्या था, कहा था, ब्रिजिंग जो आपका फंक्शनल ग्रुप है उसके दोनों साइड डिफरेंट अरेंजमेंट जब हो जाती हैं तो वही मेटामर्स कहलाते हैं। तो यही चीज़ आपको देखनी थी, ठीक है। और अगर आप प्रायोरिटी की हम बात करेंगे कि हो सकता है कि कई जगह आपको चेन आइसोमेरिज्म वैसा ही लगे, क्योंकि चेन में यहाँ फर्क आ जाता है ना, जो हम मेटामर देख रहे हैं चेन में यहाँ कई बार फर्क आ जाता है, पोजीशन वाले में भी फर्क आ जाता है कि पोजीशन फंक्शनल ग्रुप की अलग-अलग हो या फिर ब्रिजिंग एटम की अलग-अलग हो सकती है, ठीक है, जो कि हमने पोजीशन आइसोमेरिज्म में भी पढ़ा है। तो अगर आपको उसमें चेन आइसोमेरिज्म भी दिखे, पोजीशन आइसोमेरिज्म भी दिखे और मेटामर्स भी दिखे, तो आप किस पे टिक करने वाले हैं, आप पहले मेटामर के ऊपर टिक करने वाले हैं क्योंकि उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है। तो बीच में आपको अगर ब्रिजिंग क्या मिलता है, फंक्शनल ग्रुप मिलता है, जैसे आप उसमें ऑक्सीजन हो सकता है बच्चों, सॉरी यहाँ पे डिफरेंट अरेंजमेंट है, सल्फर हो सकता है, डिफरेंट अरेंजमेंट है, यहाँ पे आपके पास ये सी डबल बॉन्ड एस, यहाँ पे डिफरेंट अरेंजमेंट हो सकती हैं, या एन एच है, यहाँ पे डिफरेंट अरेंजमेंट हो सकती हैं, या फिर ये कीटोन वाला सी ओ, यहाँ भी डिफरेंट अरेंजमेंट हो सकती हैं। तो ये ब्रिजिंग क्या हो जाते हैं, फंक्शनल ग्रुप्स हो जाते हैं, और यहाँ पे मेटामेरिज्म देखने को आपको मिलता है। जो फिर सबसे इंपॉर्टेंट है जिसको आप बोलते हैं टोटोमेरिज्म। इसमें बच्चे थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं, हम पढ़ रहे हैं क्या बच्चों, टोटोमेरिज्म, ठीक है, इजी बहुत ज़्यादा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इसमें क्या होता है बच्चों, यहाँ पे प्रोटॉन का ट्रांसफर होता है। प्रोटॉन मतलब अपने एच पॉजिटिव, एच पॉजिटिव को प्रोटॉन बोला जाता है, प्रोटॉन का यहाँ ट्रांसफर होता है। कीटो इनोल सिस्टम बहुत फेमस है, जिसको वन थ्री सिस्टम भी बोला जाता है। वैसे क्या बोलते हैं, कीटो इनोल सिस्टम। आपको समझ में आ जाएगा क्यों बोलते हो, ये आपको पता भी होगा। जैसे एक सबसे नॉर्मल एग्जाम्पल ही लेते हैं हम, C H three C O और यहाँ पे ये सी एच थ्री है। यहाँ पे क्या है कि जो डबल बॉन्ड और हाइड्रोजन, वैसे तो हाइड्रोजन का अपना ट्रांसफर है, जैसे इसको नंबर दिया जाता है, ये अपना पहला ऑक्सीजन को, इसको दूसरा और यहाँ से तीसरा, इसको यहाँ दो लिखते हुए इस हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन यहाँ ट्रांसफर हो जाता है और ये डबल बॉन्ड यहाँ आ जाता है, मतलब कि सी एच थ्री सी ओ और यहाँ आ जाएगा ये सिंगल बॉन्ड यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा और ये सी एच टू, ठीक है, ये सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया और ये एच जो ट्रांसफर हुआ था उसको यहाँ लगा दो और ये डबल बॉन्ड। देखो ये क्या हो गया, इनोल ओ आ, ओ एल आया है किसकी वजह से, अल्कोहल ग्रुप की वजह से, और ई एन आया है एल्कीन की वजह से क्योंकि ये डबल बॉन्ड है, ठीक है। तो इसी वजह से कीटो इनोल सिस्टम इसको बोला जाता है, ठीक है। यहाँ चीज समझ में आ गई। और टोटोमेरिज्म शो कौन करने वाला है वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहली बात तो जो भी अल्फा कार्बन होगा वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होना चाहिए। अल्फा कार्बन जो होगा, जो फंक्शनल ग्रुप से नेक्स्ट कार्बन होता है उसको आप अल्फा कार्बन बोलते हैं, वो एस पी थ्री होना चाहिए और उस कार्बन के पास हाइड्रोजन होना बहुत ज़रूरी है। क्या होना चाहिए? हाइड्रोजन होना बहुत ज़रूरी है। जैसे अगर ये स्ट्रक्चर बनाई जाए, भाई ये पी एच है, ये सी ओ है और यहाँ पी एच है, क्या ये टोटोमेरिज्म शो करेगा? बिल्कुल नहीं करने वाला है, क्योंकि अब जो ये बेंजीन वाली स्ट्रक्चर है, ये क्या है बच्चों, बेंजीन वाली स्ट्रक्चर है, जिस उससे ये जुड़ा हुआ है, यहाँ पे पहली बात तो ये एस पी टू है ही नहीं, मतलब अपना एस पी टू बोल रहे हैं, एस पी थ्री कार्बन है ही नहीं जो बेंजीन के हैं, तो ये टोटोमेरिज्म शुरू कहाँ, मतलब कैसे शो करेगा, नहीं करेगा। तो ये कंडीशन आपको ध्यान रखनी है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होनी चाहिए, अल्फा कार्बन के पास हाइड्रोजन होना जरूरी है, तब जाके वहां पे क्या आपको देखने को मिलेगा, आपको मिलेगा वहां पे टोटोमेरिज्म, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं कि कौन टोटोमेरिज्म शो कर रहा है कि नहीं कर रहा। तब कई बार ऐसा होता है कि वन थ्री टोटोमेरिज्म नहीं होता तो वन फाइव टोटोमेरिज्म देखने को मिलता है। अब वो कैसे होगा, जैसे आप ये कार्बन मान लें सिंपल कि भाई ये आपके पास है सी एच टू, ये सिंगल बॉन्ड है, यहाँ पे हाइड्रोजन बाहर निकाल लेते हैं इसका क्योंकि ट्रांसफर करना है हमें। फिर ये सी एच है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, सी एच है और ये आपका ये ग्रुप है ऐसे सी डबल, मतलब एल्डिहाइड ग्रुप है। यहाँ इसको पहली पोजीशन दोगे ऑक्सीजन को, इसको दूसरी, तीसरी, चौथी और ये, ये पांचवी। हाइड्रोजन क्या होता है, इस ऑक्सीजन पहले वाले के पास जाता है, इसको यहाँ भेज दो, ठीक है, ये भेज दिया, इसको सिंगल बॉन्ड कर दो, इस जो ये डबल बॉन्ड यहाँ पे था ना उसको यहाँ ट्रांसफर कर दिया, ये डबल बॉन्ड इस वाले डबल बॉन्ड का ट्रांसफर यहाँ कर दिया ऐसे। अब आपको फीलिंग इसमें आ गई होगी रेजोनेंस वाली, ठीक है, किसकी रेजोनेंस वाली, रेजोनेंस और इसमें फर्क क्या है बच्चों, रेजोनेंस में कभी भी एटम का ट्रांसफर नहीं होता है, रेजोनेंस की किसी भी हाइब्रिड स्ट्रक्चर को आप सेपरेट नहीं कर सकते हैं, पर टोटोमेरिज्म की स्ट्रक्चर्स को आप सेपरेट कर सकते हैं। ये फर्क होता है टोटोमेरिज्म में और रेजोनेंस वाले में, ठीक है। वन टू सिस्टम भी होते हैं टोटोमेरिज्म के, जैसे एच सी एन है, और एच अपना एन सी वाला है। इसमें क्या हुआ है कि यहाँ से हाइड्रोजन हट करके इस नाइट्रोजन वाले के पास चला गया, सिंपल, यही तो हुआ है। तो ये वन टू सिस्टम भी है आपके पास। और भी बहुत सारी जगह आपको देखने को मिलता है टोटोमेरिज्म, कहाँ देखने को मिलता है वो भी सुन लो। पर ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे ट्रांसफर किस चीज़ का हो जाता है, हाइड्रोजन का हो जाता है। और वन थ्री के एग्जाम्पल हैं मोस्टली, किस चीज़ के हैं, वन थ्री के एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेंगे। जैसे आप किसमें बात करते हैं, आप अमाइड इमिडोल में आप बात करते हैं, अमाइड बना सकते हो आप, कैसे बनता है, आप ऐसे बनाते हैं कि सी एच थ्री सी ओ और ये एन एच टू, ठीक है। यहाँ क्या करोगे, जो डबल बॉन्ड है उसको तो यहाँ ट्रांसफर कर दो, यहाँ का हाइड्रोजन यहाँ ट्रांसफर कर दो, अपने आप बन जाएगा। ये सी एच थ्री, ये ऑक्सीजन के पास एच, यहाँ डबल बॉन्ड और एक एच गया है ना तो एन एच, ये अमाइड है और ये इमिडोल है, क्योंकि ओ एच आ गया ना, इमिडोल आप उसको बोल देंगे, अमाइड प्लस ओ एल इमिडोल वहां पे बन जाएगा, नॉर्मल है, ठीक है ना। या फिर आप इमिन और एनामाइन उसमें बना सकते हैं, नाइट्रोसो ऑक्साइम में बना सकते हैं। ये वाला आपने पढ़ा होगा नाइट्रोसो ऑक्साइम वाला कि सी एच थ्री, या आप ये सी एच थ्री यहाँ लिख लें, ये एन ओ, इसको नाइट्रोसो बोलते हो। अब यहाँ पे क्या है, डबल बॉन्ड तो कहाँ पहुंच जाएगा बच्चों, यहाँ पे, और इस कार्बन का जो हाइड्रोजन है वो पहुंच जाएगा इस ओ एच पे। तो देखो क्या बन जाएगा, C H two double bond N और ये ऑक्सीजन पे ओ एच, ये क्या है, ऑक्साइम, आपको कौन से BIOMOLECULE में पढ़ाया था, और ये नाइट्रोसो, ठीक है। तो ये भी क्या थे, ये आपके जो टोटोमेरिज्म वन थ्री टोटोमेरिज्म जो शो करते हैं, ठीक है। फिर अगर रिंग चेन आइसोमर की आप बात करें, उसमें क्या होगा, सिंपल बात है, आइसोमर की आप बात कर रहे हो, स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म वो भी, क्योंकि ये पूरा स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म आपने पढ़ा है, जिनमें मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम रहेगा, ठीक है। इसमें एक कंपाउंड तो रिंग में रहेगा और एक रहेगा चेन में, एक रहेगा रिंग में और दूसरा रहेगा चेन में, ठीक है। और ये मैंने पहले ही बताया था, रिंग चेन आइसोमर को फंक्शनल आइसोमेरिज्म भी बोला जाता है। जैसे एक आपके पास कुछ ऐसे है, ये चेन है, और दूसरा कैसा रहेगा, ये रिंग है और दूसरा रहेगा चेन में, इन दोनों का फॉर्मूला बिल्कुल सेम है, और एक रिंग है और एक चेन है, तो ये दोनों एक दूसरे के फॉर्मूला है C four H six, ring chain isomer, तभी तो है रिंग चेन आइसोमेरिज्म, एक रिंग होगी एक चेन होगी। और अगर आप प्रायोरिटी की बात करें बच्चों, सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी होती है अपने रिंग चेन वाले की, फिर टोटोमेरिज्म की, फिर अपना जो फंक्शनल आइसोमेरिज्म है उसकी, फिर मेटामर की, फिर चेन आइसोमेरिज्म की, सबसे लास्ट में है पोजिशनल आइसोमेरिज्म की। इसको आपको ध्यान रखना है, सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी है आर की, टी, ये एफ एम, ठीक है, आप याद रख सकते हैं आर टी एफ एम और ये सी पी, कॉनॉट प्लेस जिसको हम बोलते हैं ना भाई, सी पी सी पी, सबने सुना होगा कि आर टी, ठीक है, R T F M C P, ठीक है।
तो ये इनकी प्रायोरिटी होती है। यहाँ पे अपना जो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट में क्योंकि ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, ये आइसोमेरिज्म या ऑप्टिकल वाला बहुत बहुत ज़्यादा काम किए हैं और जो आइसोमर वाला है या और बहुत सारे क्वेश्चन हैं KVS में भी या अपना जो स्क्रीनिंग वाला है उसमें बहुत ज़्यादा काम किए हैं, तो आप उनको ध्यान से समझिएगा और पढ़िएगा।